आज हमारे साथ देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जुड रहे हैं एक खास इंटर्षकों के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नमसकार और बहुत धन्यवाद समय देने के लिए मेरा एक प्राब्लम है मुझे हिंदी बोलने के आदत इतनी हो गई कि कुछ परिवार जो कि मूल हिंदी भाषे लेगें गुजरात में बसे तो शिकायत करते थे कापको मुह में गुजराती अच्छा नहीं लगता है अब गुजराती मत बोलो आप बंगाल में बांगला भी बोल रहे हैं तो बहुत सी भाशा हैं आपने तो मझे अवारे इच्छा भी रहती है कि मैं सीखों तोड़ा प्रदान्मंत्री सेद्हार जो मैं पोछना हो चुके है वेनाफ से दोफेस कंशनाव खुक एक आपका नामानकन और कुछ ना-मान कर भी को डर्ते-डर्ते मुरते चलते चलते हो गए है और आपका कि अधा मानकर्ण कभ हो रहा है और काशी से यह जो आपका नाता है काशी का नाता आपके लिए क्या माइने रखता है। मैं लेकिन थड़ा भावुक हो उस्वेबन में राजनितिक दर्शी से जो भी होगा मैं जब 2014 में काशी गया तो नामांकन के बाद को लांस मोमेंट टाई हुआ तो मेरा काशी जाना तो नामांकन के बाद ऐसे ही मिडिया के लोगों ने मुझे पकड़ा तो मेरे मुझे से ऐसी एक भाव निकल गया और उद दिन आप देखेंगे मेरा वो बिलकुल मैं तयार नहीं था अचानक ये मुझे पकड़ा था मुझे देखें बई न मैं यहां आया हूं न मुझे किस्ते ने भेजा है मुझे तो मां गंगा ने बुलाया है ऐसा मैंने 2014 में लेकिन आज 10 साल के बाद मैं पूरे भावुकता से कह सकता हूं कि उस समय मैंने कहा था कि मा गंगा ने मुझे बुलाया है आज मुझे लगता है कि मा गंगा ने मुझे गोर लिया है तब ही काशी से इतना नाता जुड़ गया कि अब मैं कभी भी बोलता हूँ तो ही कहता हूँ मेरी काशी और इसलिए एक मा बेटे का जैसा रिष्टा वो रिष्टा मैं मेरी काश्य के साथ लोक्तंत्र है ना मंकर भी भरेंगे लोगों से आशिर्वाद भी मांगेगे और लोगा अशिर्वाद देंगे भी लेकिन ये रिष्टा जन प्रतिन दिवाला नहीं है ये रिष्टा किसी और ही अनुभूती का है जो मैं फिल करता हूँ और इसलिए उमिद्वार ना मंकर चुनाव ये लोक्तंत्र की प्रतिया हैं पुरी करेंगे पर ये रिष्टा मा बेटे का जी और आपने इसका मतलब सेवा भी मा के तोर पर ही की वो जो काशी में इतना विकास हुआ है कि एक करता भी होता है जन पते ही दिखा लेकिन मैं अपने आपको कि कभी भी कि यह मैसूस नहीं किया कि मैं कहां गुजरात का काशी के लोगों ने इतना प्यार दिया इतना प्यार दिया कि मैं कलपना नहीं कर सकता हूं कि नमांकर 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 आप कब फाइल कर बोस्त प्राब्यम ली तेरा चोधा के आप कि मेरे और कारिकम बहुत हैं कि तुसमें से वेड़ेस्ट करके कुछ निकालेंगे समय निकालेंगे या थोड़ा मानते हैं कि समय के हिसाब से बढ़ा इंट्रेस्टिक बढ़ा बदा आपने बढ़ा बज्यदर सवाल पूचा दोजार चौदा में सपत समारो था तो मैं राश्पति पर हो गया प्रणुमकरजी साब से बात करने के लिए तो मैंने का यह इच्छा है अगर आपको सुविदा हो क्योंकि यह कारकेम तो राश्पति जिगा होता है मैंने का बहार करेंगे तो अच्छा होगा तो वो जो समय लोगोंने मुझे बताया था बोले साब दीन में करना अच्छा होगा तो वे उस समय तो धूब बहुत होती है तो मैंने का कैसे करेंगे तो पर शाम को करेंगे तो अच्छा होगा तो मैंने ठीके शाम को कर लिजी तो शाम को टाय हुआ उस समय आपने देखा अखबारों में बहुत आर्टिकल चपते थे इंटर्वी चपते थे यह मूर्थविक नहीं है मोदी जी गलत कर रहे हैं यह इसका कोई उपाही भी नहीं शास्त्रों में भादी बाती है कि मुझे भी काफी लोग के बीच में तोड़ा समय था तो मुझे पर पिदाभाव डाल को तो उस जुक्त से और पहरा हर समय होता है यहीं समय है फ़िख सब्सक्राइब वसक्रहता है उसमें से दो फेसी चल लगया मतलब अगर आप मायने की साथ ईजान में कर दोखे आंसर इसी पर और भर कि अच्छा होता है आप लोग मेने पहले मेरा इंटर्यूव कर लिए होता है मैं जराग ठीक से बता देता आपको आप ये तो देखें आज हमारा सिटिंग एंपी कितने है कि कभी ये तो दिमाग खपागी है जी हम 2019 में जीत के आए तम एंडी है मोट माप सब्सक्राइब 359 इतना कुछ था फिर ये आंद्रे की पार्टिकर पार्टी और उडिसा की वह हमेशा हमारे साथ रहे तो वह करीब 35 लोग है फिर नौर्दीस के लोग हमारे साथ रहे हमेशा तो हम आल्रेडी इने वे फंक्शनल वे में कहें एंडीए प्लस इसको कहें तो हम 400 से करीब- यह लोगों को क्यों असर हो रहा है कि 400 400 400 ठीक है कि छब्दों में आया लेकि रियालिटी यह है कि हम अल्रेडी 2014 से 19 करीब-करीब 400 MPs के सहयोग से ही समसुद चला है यह नंबर आप सही बता रहे हैं लेकिन बीजेटी से एक अलाइंस की बात हुई जो थोड़ी दूर चली और फिर रह गई तो अलाइंस नहीं रही पर सपोर्ट जरूर रहा है हम पहले भी कभी हम पहले उनके साथ NDA के रूप में हम कभी चुरूर आपने सामने ही लड़े थे 19 में भी हम आपने सामने ही लड़े थे क्योंके चाहे वो wealth redistribution हो या inheritance tax हो ऐसी कोई भी बात उनके manifesto में नहीं है ये कही ना कहीं बीजेपी लोगों में दर पहला रहे हम C.A. का कानून लाए है साब साब लिखा हुआ है साब साब कहा गया है न बोलने में किसीने गलती की है न लिखने में गलती की है न देश के कानून में कोई गलती है सीधा सीधा वो कानून citizenship देने के लिए है उसमें कहीं पर भी citizenship लेने का नहीं है दो साल हो गए कॉंग्रेस पार्टी जो जूट फैला रही है क्या कभी आपने उसा फैक्ट चेक किया क्या कभी पाट साला में उनके कपड़े उतारे गया क्योंकि जूट इतना चला रही है जबकि हम उनके एक-एक स्टेट्मेंट देख लीजिए अब जैसे ये इनहेरेटन टेक्स की बात लेका आए है कोई मुझे बनाए है दुनिया के किसी भी डवलपिंग कंट्रीज में इस परकार का प्रहुक हो आए क्या है आप साम्यवादी विचारदार के बाद छोड़ दीजिए इनके गोशना पत्र में और उनकी स्पीचीज में जो बाते हैं आपको एक साथ मिला करके एक कैनवास पर रखने पड़ेगी ये लगातार बोल रहे है और सब बोल रहे हैं ऐसा नहीं कोई बाइगर में बोल रहे ह और फिर उनकी गोशना पत्र में जो लिखा है और पहले जो डॉक्टर मनमुन सिक जिने बोल रहा है मनमुन सिक जिने दो बार पब्लीक लिका है कि इस पर पहला हक मुसल्मानों का है और जब फिर आप सर्वे करने की बात करते हैं फिर कहते हैं कि हम सब ले लेंगे और बात करेंगे तो फिर वो किसको देंगे तो जो मनमुद्जी के गहा ता उनको देंगे तो साफ साफ जो बाते होती हैं कि ये अलग-अलग डॉट्स को जब भिठाते हैं तो रती भर्मी मेरी बात में प्वेश्चन करने ज़स्द है नहीं उनके भाशा उनके शब्द उनका ल सब को अगर एक कहनवास पर देखेंगे तो उनके इरादे साफ हैं कि ये उनका हिड़न एजेंडा है सा मैं नहीं मानता हूं सिर्फ बोलते समय वो हिड़न रखते हैं इस बार मैंने उनको खुल करके बेनकाब किया है इसलिए वो बोखला गए है वरना जब उस वोट पाने दुग्यापन उनके है हम्मत होनी चाहिए हम सावलों तक राम मंदिर के बात करते चाहिए हमें इलग्षन выступ है अगर मेरा network लोग्सें दस पेच का होता था लास्ट लाइन लिख्षटे थे में राम मंदिर राम मंदिरी होती थी उद्दिन की टीवी डिवेट राम मंदिरी होती थी और फिर चर्चा में यह होता था तारिख नहीं बताएंगे यानि हमारे मैनिफेस्टों के दज्जियां उड़ा देते थे आप हम गरीबों के लिए उजनाय लेकर आते थे एक शब्द इस देश के मिडिया में कभी चर्चा में नहीं आया चर्चा में सर्वे तीन चीज़ा रखी गई आज कॉंग्रेस के बचाओं में मिडिया ने क्यों काम करने की जरू होता है कोई कारण नहीं है यह मिडिया का काम था कि उनके पांच मैनिफेस्टों लेकर करके अनालिसिस किया जाए और उनके इरादों का उनकी भाषाओं का उनकी बातों का अब देखिए संभिधान इस देश में संभिधान का स्पिरिट परदा करना चीए आप ऐसा तो नहीं कि सिर्फ वकीलों और जजीच के लिए ही संभिधान हो गई संभिधान देश के कौमन में संजूरना चाहिए इनों ने संभिधान की कभी परवा नहीं की जब मैंने प्रस्ताव लाया कि हम संभिधान दिवस मनाना चाहते हैं खरगे जी ने खूद ने प मैंने गरंत जो है वो हमारी आने वाली पीडियों को उसके प्रतियों सद्धा का भाव पैदा करना चाहिए स्कूल कोले डिवेट सब जगा भी चर्चाव ने जब उसका महत्में बढ़ाएंगे तो फिर मैंने कहा कि जब उसके 60 साल हुए थे सभिधान के तब भारत ने इस सभिधान दिवस मनाया और हाथी के उपर अमबडी में मैंने सभिधान रखा और मैं नीचे पैदल चलता था मुखे मंदरी और मैंने सुरेन नगर में बहुत बड़ा उसकी यात्रा निकाए लोकों की सभिधान के प्रतिश्वत्या बने हैं इनको सभिधान के नाम पर जू नहीं निकला है को इसी कारेकःटनाम न ने किसी जंदर में कहीं बोल दिया उसे को उचाल करें पूरी तरह हमारी पार्टी को हमारे वर्जन Cord Kid को मानने कम पॉद किला है और खुद कि के ए इस लने चरफ सकता है उपको ज्बाब देना पड़ेगा यया बिल्क ठीक कि एक पूरा एको सिस्टम जो है वो इसमें लग जाता है उधर से ये प्रशने नहीं पूछा जाता कई बात या पूछने पर भी जवाब नहीं मिलता कि बीजेपी के गोशना पत्र में कहा है कि समयदान खतम करेंगे अगला चुनाव नहीं होगा यहां वन नेशन वन एलेक् वो कहीं नहीं लिखा था लेकिन वो भ्रहम फैला फैला कर फैला फैला कर चीज्वे वो खराब की गई आप जब इस बार ये कह रहे हैं बार बार कि मोदी मर जाएगा लेकर धर्म के नाम पर आरक्षन नहीं आने देगा ये बड़ी strong line है और हमने पाडशाला में दिखाया था कि आप ये आज से नहीं कह रहे हैं आपने गुजरात के CM रहते वे भी ये चीज जग जाहिर की थी आपको क्या खतरा दिखता है अगर धर्म के नाम पर आरक्षणा या मुसल्मानों को आरक्षण मिल जाए इसमें मोदी मुद्दा ही नहीं है जिस समय सम्विधान बन रहा था देश के गणमान ये लोग सम्विधान समय में बैठे थे डॉक्टर राजेंद बाबो बाबा साब हमेड़ कर पंडित नहरूब कर सब बैठे थे उसमें तो कोई RSS BGP वाला उसमें तो सवाल इनी था ऐसे और सभी संप्रदाय के लोग बैठे थे और समने मिल बैठ करके लंबी चर्चा के भात ते किया कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षान भारत के नुक्षान करेगा ये लंबी सोच के लिए ठीक नहीं है जहां तक दलीत का आदिवास होगा तो एक पिछले सेंकड़ों वर्सों में समाज में जो विक्रूतियां आई जिस पकार से छूत अचूत का भाव पैदा हो गया उंची निच का भाव पैदा हो गया और एक पकार से समाज एक बहुत बड़े वर्क के साथ जन्म के आधार पर अन्या हुआ तो उसका प्रायस्चित कर करना जरूरी था और उसमें यह सुझाव निकला और यह यह निर्णे भी सनातनियों ने किया है संविधान सभा में जो लोग बैटे थे सब सनातनिते जितने बैटे थे सब सनातनिते नहरुजी जैसे कुछ अप्पाइद हो सकते हैं जो अपने आपको उससे उपर मांगते ह लेकिन जादातर वही लोग राजेंदर बबु ठीका करके बैठते थे ऐसे लोग बैठते थे उन्होंने नेने किया था कि हमें यह प्राइश्य करना है आरक्षण देना है और इसलिए मैं उस भावना से जुड़ा हुआ हूँ मैं सम्विधान के स्पिरिट को जीना चाहता हूँ मैं सम्विधान के शब्दों का प्रतिष्णा बढ़ाना चाहता हूँ और इसलिए मैं डेव वन से कह रहा हूँ कि सम्विधान की भावना के विरुद्ध धर्म के आधार पर आरक्षण इसका मतलब यह नहीं कि मुसल्मान को बेनिफिट नहीं मिलेगा जैसे हमने गरीब लोग हैं उनको और कोई जगड़ा नहीं हुआ किसे का लूटा नहीं चोरी नहीं की सामान ने वरक के चाह वो ब्राम्मिन होगा बनिया होगा उसका बेटा भी अगर वो गरीबी भागा है उसको मिलेगा उसमें मुसल्मान समाज के भी जो आरक्षण कहीं मिलता नही क्राइब में और ने हो सकती है तो हिंदू हो मुस geb stimulate बिलना चाहिए जहां तक आदिवासी और दलीत का सवाल है इसके पीछे हजारों साल का इतिहास पड़ा हुआ है और इसलिए वो एक स्पेशल कारण है और जो संविधा ने सही निर्णे किया बाबा साब आमबेटकर ने सही निर्णे किया और जो आज भी देश उसका रिस्प करती हैं और मैंने मारता हूँ की कोई पॉलिटरीकल बाद्रीस या आप हिंदू मुसलमान नहीं करने वालों के विरोदी है ये धर्म के आथार पर वोट मेंके खेल ऑने में प्ना कहा रहनां कि हम जो ठेके देंगे उस पथेके इस के लिए फिश्य चल सकता आ जी ठेका दि तो इसके बदले में जब लोग कहते हैं आप मुसल्मान विरोधी है वो कहते हैं कि मुसल्मानों को इस देश में डराया जाता है मोधी इनके खिलाफ हैं हिंदु मुसल्मान करते हैं जब चुनाव होता है जब अटल जी की सरकार थी तब भी हमारे मैनिफेस्टों में रहता था राम मद्दिर तब भी रहता था 370 तब भी रहता था UCC से मोधी की सरकार अब जो काम हो गया वो नहीं रहता है जो बागी हो ओके रहता है जहां तक हम्हारा सवाल है यह सिद्द करें कि weं यह हमारा जैसे मैं कहता हूं भई सेक्टुरेशन मुझे करना है सरकारी यह जनाव का सेटुरेशन बडलब गाउं में 50 लोग है जिनको गर मिलना चाहिए बडलब 50 को 50 मिलना चुछी है फूटी ने इनको नहीं बडलब उसमें सब समाज आजाएंगे सब धर्मा जाएंगे आप जब 100% की बात करते हैं तो सामाजी गिन्याई की एक गारेंटी है सेकुलरिज्म की गारेंटी है मोधी हर काम उस प्रकार से करता है कि वे सब को सब मिले इसके लिए करो अभी में मैं पॉब्लिक लिए कहता हूं कि हमने चार करो घर बनाए अब कुछ परिवार हैं विस्तार हुआ उनका तो उनको एक घर की जरुत है तो राज्यों से मुझे कहा जाता है साब अकर कुछ और मकांक हो जाए तो मैंने कहा चलो भी तीन करोड और हम प्लान करते हैं साथीन करोड की जरुत नहीं पड़ेगी तो मैं पॉब्लिक लिए भी चबहों में कहता हूं कि आप चुनाओं में जाते हो तो जाएजे लेकि मेरा काम करिये अगर कहीं कोई नजर आ जाएं कि जिसे अभी घरब मिला नहीं है नल से जल मिला नहीं है गैस का कनेक्शन नहीं मिला आए रह गया है तो आप उसकी चिठी मुझे लिग दीजिए और उसको मेरी तरफ से कह दीजिए कि मोधी की गारंटी है कि तीसरे ट्रम में यह मिल जाएगा और मैं कहता हूँ आप ही मेरे मोधी है क्योंकि मुझे काम करना है यह वह यह नहीं कह तो यह दर्म के उस दर्म के तो एंटी मुस्लिम जब कहते हैं कैसा लगता है ना हम इस्क्लाम के विरोधी हैं ना हम मुसल्मान के विरोधी हैं हमारा यह कामी नहीं है जहां तक गाली देते हैं यह नहरू के जमाने से एक नेरेटिव बना हुआ हुआ है इस प्रकार की गाली देने का दूसरा पहले गाली देते थे क्योंकि उनको कम मैनत में ज्यादा मुनाफे वाला काम था क्योंकि गाली दे तो यह मुसलमानों की दुश्मन है तो आप अपने मुदर उस्मान के मित्र बन जाते हो कुछ किये भी ना तो बुपत पाइदा मिलता है तो इसलिए उना ने एक भाय का वाताऊन बना करके फाइदा लेने के लिए दुकान चलाए रखिये मुसलिम बहनों को लगता है क्या रही तो जिन्योन आदमी है मैं जब आयुशमान काड़ देता हूँ तो उसको लगता है रही तो जिन्योन लगती है मैं कोवीड का वैक्षिन देता हूँ तो उसको लगता है रही तो जिन्योन आदमी हमारे ताप तो कोई वेदी नहीं कर रहा है इनकी परेशान ये है कि उनका जूट अब पकड़ा जाने लगा है इसलिए उनको ज़्यादा भ्रह्म फैलाने के लिए बिना सरपैर के जूट बोलने पड़ रहे है प्रदानमंद्री जी इसमें छोटा समय एक सवाल और जोड़ रहा हूँ कि इसमें कोई दोराय नहीं कि आपकी किसी योजना में हिंदू मुसल्मान होगा घर मिलना है गरीब को मिलना है वो गरीब कोई भी हो सकता है लेकिन 2002 से आज 2024 हाँ हो गया हम और आप किसी समान को खरीदने जाएंगे तो दो साल तिन साल के बाद शायद नहीं कर देंगे कुछ नया ट्राइ कर लेंगे 22 साल से यही नेरेटिव कैसे मुसल्मान बार बार खरीद ले रहा है या मान ले रहा है कि मोदी आएंगे तो मुसल्मान को खतम कर देगे देकि मैं करीब करीब 25 साल हो गए मुझे Head of the Government के नाते और गुजराद में आपको मालूम होगा साइद 18-20 सताथी या 19-20 सताथी से record अवेलेबल है दंगे गुजराद में होते थे उसका दस साल में साथ साल दंगे होते थे 2002 के बाद गुजराद में एक भी दंगा नहीं हुआ है गुजराद में मुसल्मान जो हैं आज बीजे भी वोट देना दे रहे हैं दूसरा मैं आज पहली बार कह रहा हूँ मैं कभी पहले कभी इन विश्चर को लिया रहा हूँ मैं मुसलिम समाज को कह रहा हूँ उनके पड़े लिखे लोगों को कहता हूँ कि आत्ममंत्थन करिए सोचिए देश इतना आगे बढ़ रहा है अगर कमी आपके समाज में महसूस होती है तो क्या कारण है सरकार की व्यवस्ताओं का बेनिफिट कॉंग्रेस के जबाने में आपको क्यों नहीं मिला क्या कॉंग्रेस के कालखण में आप इस दुर्दशा के शिकार हुए हो क्या आत्ममंत्थन कीजिए और एक बार तह कीजिए यह आपके मन में जो है कि सत्ता पे हम बिठाएंगे हम उतारेंगे उसमें आप अपने बच्चों का भविश्खाराब कर रहे हो मुसल्मान समाज दुनिया में बदर रहा है जी आज मैं गल्ब के देशों में जाता हूँ इतना सम्मान व्यक्ति का तुमसे मुझे मिलता है और भारत को भी मिलता है उन सब को लगता है हमारी हैं विरोध हो रहा है अब साओधी एरेविया में योगा आफिशल सिलिबस का सब्जेक्ट है यहां में योगा की बात करो तो आप यह चला दें मैं गल्ब के देशों में जाता हूँ इस सारे अमीर लोग जो है मेरे साथ बैठते होंगे लंच या डिनर में जुरू मुझे योगा के बीशे में पुछते है कि मुझे जी इसका स्पेशल ओफिशल ट्रेनिंग लेना है तो क्या करना है कैसा करना कोई कहते है मेरी पत्नी इंडिया जाती है योगा शिक रहे साल बेर एक मेहिना तो बोले वो हैं रहती है अमीर की पत्निया कहते थी उनके परिवार जनाते है अब यहां उसको नको हिंदू मुसलमान बना दिया योगा को भी अब यह जो कर रहे मैं मुसल्मान समाज से आगर पुरव कहता हूं कम से कम अपने बच्छों की जीनगी को तो सोचो अपना भविष्ट तो सोचो मैं नहीं चाहता हूं कोई समाज बंधुआ मजदूर के तरह जीनगी जीए क्योंकि कोई डरा रहा है क्योंकि कोई डरा रहा है दूसरा अगर आप बैठना उतना सुरू करोगे भाज़ापा वाले आपको डर वाले लगते हैं अरे जाओनों पचास लोग बैठ करगे भाज़ापा करें अब एक दिन बैठे रहो निकाल देंगे किया आपको आप देखी क्या चल रहा है कौन निकालते आपको कपचा करूं कि बीजी भी कर लेता है कौन रोकता है अपको तो ने और प्रतानमंद्री जी जो अब हम फेक नेरेटिव की बात करते हैं जिसमें कई बार मुसल्मान भी फस्ता है कई बार ऐसा लगता है कि उनको यह क्यों नहीं दिखता कि कश्मीर में पहले मुसल्मान का बच्चा कर रहे थे कि आप शायद वो वेकती हैं पॉलिटिक्स में जिसकी छवी बाहर सबसे गलत पेश हुई हुई है आपसे मिलने वाला आपको जानने वाला अलगी जानता है और बाहर तो अलगी दुनिया है यह फेक नेरेटिव इतना पहलाया अपने दोस्तों का कितना सुला ल एडियो फेलाया गया आप लोग काफी उसको लेकर अग्रेसिवली आपने का कि यह बहुत घलत हो रहा है इस पर आपका रियाक्शन पहले से अलग था बाकी के जूट से ऐसा क्यों और यह क्यों मैं ऐसा नहीं है मैं आपको बता ठों मत्यपदेश के चुनाओं मैं एक रात सोने पाए को बोले रात को ही मुझे अफायर करनी है मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ है मैं राजनीति से मरा कोई लेना देना नहीं दूर से नमस्ते करता हूं दुखी था बहुत मत्यपदेश में एक्शन लिए गए गये उन लोगों पर तो ऐसा नहीं है कि पहले प्राहस हुआ है और मैंने जब दिवाली का बीजेपी के कारेले में गेट टूगेदर था मैंने डीप फेक पर लंबा भाशन किया था जान मुझ करके किया था उद दिन और मीडिया को यह समय ने कहा थे बहुत बड़ा संकट में देख रहा हूं मैंने मेरी जी ट्वेंटी समिट में स हरे के उपर एक मैसेज पहले आना चाहिए कि यह AI जनरेटेड कंटेंट है आप उसको उस रुप से देखिए यह उस पर पर इस दुनिया सब परिशान है अब कुछ भी बना सकते हैं किसी के लिए लेकिन क्या यह इतिफाक है कि जो लोग पकड़े जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं कॉंग्रेस के लेना देना है उनका नहीं समाल यह है कि यह जो कि एक विश्वास खोच चुके हैं यह चुनाव का नहीं जनता के साथ उनका कोई कनेक्टि नहीं यह हर चीज में को जुट बोलना पड़ रहा है कि अपने जसे का स्विए में जूट बोले जैसा वो किसान अंदुल में जूट बोले जैसे वो हमारे कोई भी निल्ला हो हर प्रकार से जूट फैलाना क्यों तो उनको लगता है कि यह तो होता ही चला जा रहा है तो रोक तो सकते नहीं है खुद कुछ कर नहीं सकते हैं तो फिर आप confusion पादा करो जूट फ़ला करके confusion पादा कर सकते हो तो यह उन्होंने खेल शुरू किया है अगनी वीर पर जूट बोला सब मैंने काना कोई विश्य ऐसा नहीं है जो देशित का हो उसकी चर्चा कभी की नहीं उन्होंने स्टडी किया नहीं है कि इसे ने पकड़ा दिया उनको लगता है इससे लोग भढ़केंगे वोट मिलेगा और उनका इरादा है भढ़काना और अब वो पूरी तरह फरजी बातों पर ही दिर्वर एं फरजी नारों पन निर्णे हैं ने वह उनका अब यह जो फरजी खेल चल रहा है परजी वीडियो के सारे चुनाओति नहीं कि कोशिशिक देश में कभी नहीं चल सकती जी और मैं मांता हूँ जिमीन की स्थिति बील्कुल आघा कर जी अब यह ons को नेकर क्या पारजी चलाते कोई मुझे मताएं जी को लोग मुझे कहता है कि मोदी जी इतनी मेह नट क्यों हो कभी तों कि फोच अगर फम मेरे हात मोता हैं तो असलें dreams ज्द भी तो मेरे इसाइद कर पेशनों देश की जंधा कि मात्मार्य चलाज रहे हैं क laughed स्क्राइब करें गें लिब में नोगें गडला वे इक किना जो से लिडीय में विदेश को से आप प्रặtः अब माम के कि वह टन में की ख्राइब करेंगें तो यह बदल जाएगा जो za कुलान मैं अपने और लिए को आपने निकाला आई ने ऱहां लेकिन आप लोगो चाहर आपने अच्छा निकाला वे इसनेमें भी तरीके से इस सब्चेक का एनालिसिस हो सकता है क्या अब जैसे आप सुषांत आप पाट साला चलाते हैं पाट साला में आप बैठ करके पर यह ताना साही अब ताना साही में यह सो पॉइंट होते हैं चलो और फिर सामने कॉंग्रेस लिखो बीजेपी लिखो कौन सा हमारे बैठता है उनकी दादी ने क्या किया टिक मार करो मुदी की पार्टी के में पहले जो नेता थे किसने क्या किया टिक मार करो उनके पर नाना ने क्या किया टिक मार करो आप न्यूज रूम में आकर के सरकार बैठ जाती थी, क्या कभी चर्चा करोगे, टिक मार करो, नहरु जी का पहला समसोधन क्या था, समभीदान का, टिक मार करो, इमर्जन्टी के वक्त अधिक पत्रकार, जेलों में कभी ताय लिखते थे, टिक मार करो, आपका गाना पसंद बिपाश्चे नेतां जेल में पड़े थे कितने समय पड़े पड़े थे सरकारे कितनी गराई कि हिसाब लगाओ हमारे काम ने हिसा लगानुव सेनल के जहाद ले करके फिकरेग मनाते थे बताईए कौन से लिबकृत से थी अब समझाइए मन माने तरह से लोगों को घर गिराना नश्बंदिया करवाई किस प्रकार से करवाई थी आपने गायति दिवी के साथ क्या जुल्म किया था आपने यह समरी बाते यानि इस पूरे चेलिस को आप एक बार आप अपने तरीके से निकालिए 100 पॉइंट और टिक मार किजिए जी मैं तो चालता हूँ एक सप्ते पर आपकी पांट साले चलेए और और मैं बानता हूँ कि सो में से एक बिंदू पर आप में कहीं पर भी एक छोटा स जम्स भी यह जो आरोप लगते हैं वह बाला जम्स नहीं निकलेगा जी हम यह जो सहर है ना इसी का कारण है कि हम पूरी तरह डिमोकरेट हैं हमारे रगों में डिमोकरसी है वन्ना जो गालिया पड़ रही है जिस पर गार का जिल्म हम पर हो रहा है चुप-चाप सहते जाले मजबूरी नहीं है जी दुनिया की सबसे बड़े लोकतंत्रकां पूर्ण बहुमत के साथ दस साल से सासन बेदाग सरकार तेरा चौदा साल का राज्य का मुक्षिया के रुप में सासन तेइस साल का लंबा जीवन एक दाल नहीं लगा है उसके बावजुद भी यह जितनी गाली यलोज को एक आत्मी सेह रहा है एक शब्द बोले मिना सेह रहा है इससे बड़ी डेमोक्रेशी का पूरा प्रूफ क्या हो सकता है जी यह सवाल हम पूछते हैं न्यूजार्प की डिबेट शो में भी यह सवाल पबलिक का शो पर भी कि आप लोग रोज आते हैं टेले हम लोग थे उस चौदा वाली लेस्ट में हम वाली लेस्ट में गॉइक जानल लेस्ट हैं थे जो कह रहें कि आप ताना शाह है वो भी आजाद घूम रहें तो पतानी कौंड से टाइप के आप ताना शाह है जो कह रहे हैं कि मरजा मोदी वो भी बाहर भूम रहे हैं तो पता नहीं कौन सी ताना शाही है आप कुछ भी निकाल दीजिए जी मेरी माँ को गाली देना नहीं छोड़ा है मेरे परिवार को गाली देना नहीं छोड़ा है ऐसे अबदर वाशा का उप्योग किया है लेकिन उन कि कि एक Π्रदान मنت्री तो है लेकिन एक इंसान भी है बेटे वी यह A sabal मेरी मा का नहीं है उप मेरे मार जळिया Remember दो जो कोई नहीं मैंने पूरा Accept बहुत चोटी तो उस प्रकार से मैं तो गुनागार को एक प्रकार से वो तो नहीं मानती होंगे ऐसे यश मैं माफी के साथ ये सवाल पूछ रहा हूं क्योंकि आपका कभी निजी भाव बहुत बाहर नहीं आता लेकिन क्या ये चीज आपके बैक आफ दा माइंड चल रही है सर जो आप लोगों से शायद नहीं बोलते होंगे कि 2002 के बाद ये पहला चुनाव है सब कुछ होगा लेकिन आपके मान नहीं होगे आप हर चुनाव के बाद उनका पैर चुने जाते हैं ऐसा है कि मैं तो कभी उस मराजिन दिते में था नहीं अच्छानक मुझे कि संक्रण का काम कुछता है आटल जी का फोन आया कि विरात को आओ काम है कि माटल जी के पास आया तो कि तुम्हें गुजात जाना है कि कि क्यों कि मैं अभी है इतने सारा देश बर का काम देखता हूं अब फिर मुझे गुजरात क्यों करी रहा हूं मैं और उसमें गुजरात का भी कभी कि जाके देख लेता हूं नहीं अब बहुत हो गया संगटर अब तुमको सरकार समाननी पड़ेगी मायने तुमकष अपशचा नहीं कार Ну nggak मुझे थाना नहीं देख मैं करूँगा कि तुमकष नहीं अब मुझे। मुझे मजे और मिचार अब आत करा और है सब दूर सब लोगों कई दूरों तो पर मैंने अटल जी को फोन किया मैं का तेल जी मैं आता हूं जो पार्टी करेगी मैं कहें कि नहीं होगा तो फिर मैं गुजरात गया तो पहले मेरी मां से मां से मैंने कहा कि मां तुम सोचा भी नहीं था मेरी तो दुनिया लगती अब मुझे वापिस में आ रहा हूं गुजरात अच्छा बले तुम गुजरात होगे तो अच्छा है उनकी खुशी यही थी कि पास मस्दीब मुझे दो बाते का ही देख भाई गरीब की चिंता करना और दूसरा गुजराती मेरी श्रुट को लाच सब्दा है कभी लाच मत ले रहां शाद उस दिन के टाम सब इंडिया में रिपोर्टर भी है तो यह तो मेरा तब से फिर एक बार नाता जूड़ा वैसे तो मैं बड़ा कटॉप था कि बाहर ही रहता था फिर मैं जब नामंकर करने गया पहली बार तो मैंने का चलो मा के पहर शुकर कर जाते हैं तो मैं मेरी कर गया माने मुझे गूड के लाया कि कब से लेकर कर कर मैं जितने नामंकन किये हैं सब नामंकन के पहले में मा के पैर छुदे गया और नामंकर कर कर गया और गुर्दीति थी यह पहला मेरे जिनके का चुना हुआ है जब मैं मा के पैर चुए बना जाओंगा लेकिन मेरे में एक भाव भी आता है कि आज कि एक सो चालीस करोड़ देश की करोड़ माता हैं कि उन्हों देश है कि जिस प्रकार से मुझे प्यार दिया अशिर्वाद दिये कि उन्हीं का स्मरण करके और फिर मागंगा तो है है तो कमी तो है पर देख रहा हूं कि करोड़ों माता है शायद भावात्म गुरूप से मुझे हमेशा शक्ति देती रहेगी और देती रहे हैं शायद आज जो लोग ये इंटर्वियों देखेंगे उन्होंने इतना भावुक होते वे शायद आपको कभी नहीं देखा होगा आपके सामने मा का जो भाव मैं देख रही हूं मैं भी एक माँ हूं मैं समझ रही हूं कि ये भाव क्या होता है शायद शायद लोग ये भाव पहली बार देखेंगे क्योंकि आप थोड़े तफ पॉलिटीशियन लगए करोड़ों माय आपके साथ है एक पिता का मैं आपको अनुभव बताता हूं मेरे सामने किसी वेक्ति को मैंने ये कहते ले सुना अपने बच्चे जिनके बाहर काम कर रहे थे कि वापस आओ तुम्हारा वोट यहां है और अगर अपना पित्री रण चुकाना चाहते हो तो नरेंद्र मोदी को वोट देखेंगे जाओ है उसमें बच्चे भी है जी छोड़ छोड़ी बेटियां है पर मा सरूप मैं बोल रहा हूं तो मैं मा कहते को यह बायोलोजिकल चर्चा मेरी नहीं है एक पुरा बढ़ा भाव है लोगों की तरह प्रदान मंत्री जी लेकिन मैं एक दिमाग में एक सवाल आता है कि आप हर बार जब चुनावी रैली में जाते हैं आप कहते हैं कि भारत मेरे तीसरे टर्म में तीन नंबर की एकॉनमी बनेगा आप देश को आगे ले जाने की बात कर रहे हैं आप एक ग्रोथ ट्रैजेक्ट्री पर डालने की बात कर रहे हैं आपको नहीं लगता कि एको सिस्टम पहुत्री को रोकने की कोशिश करेगा सिर्फ देश में नहीं बाहर भी और इनने कुछ लिंक मैजर आता है कुछ मुझे लगता है कि यह विरोध वारी जो तीवरता है इसकी उमर चार जुन तक है चार जुन के बाद नहुं की हैसियत होगी नहुं का हौस्ला होगा सिर्फ और सिर्फ मेरे देश की ताकत होगी मेरे देश का सामर्थ होगा मेरे देश के लोकतंत्र का सामर्थ होगा मेरे देश के 140 करोर नागरिकों का सामर्थ होगा और दुनिया भारत के लोगतांतरिक सामरत को नए सिरे से देखना शुरू करेगी और यह जो भी है मैं देखना हूँ पूरी दुनिया भारत के चुनाओं को इंफ्लियोस करने के लिए कोशिश कर रही है जो कि उनको नहीं करना चुई है यह वो अपना उपीनियन नहीं दे रहे हैं अपना कॉमेंट नहीं कर रहे हैं वो इंफ्लियोस कर रहे है लेकिन भारत में इंफ्लियोस नहीं कर पाएंगे भारत के लोगों के बहुत सी अंदरूनी जो शक्ति होती हो बड़ी जबर्दस होती है वह आपातकाल के चुनाव के बाद देश ने देख लिया है कि भारत का घरीब के मगए आत्मी में भी लोगतंतरस वतंतरदा यह आदर्श क्या होते हैं उन्हें दिखाया है और इसलिए इसमें तो वो कुछ करनी पाएगे मुझे पक्ता विस्वास है कि जब दीपक बूज जिने को होता है ना फट पट पटाती है तो यह वो फट पटात है अब उनको अंधेरे में जाना ही जाना है जै प्रदान मंत्री जी एक काम जो आपने किया है जो हम लोग भी बाहर जाते हैं विदेश दौर आपता कवर करते हम लोग अभी युएस गए थे तो मन बड़ा गर्ब से भर गया कि बाइडन साब के वाइट हाउस में मोधी मोधी के नारे लग रहे थे हम लोग आपस में चर्चा कर रहे थे कि वो भी अंदर सोच रहे हों कि किस महमान को बुलाया है कि हमारे गर में मोधी मोधी के नारे लग रहे हैं तो यह एक सेंस ओफ प्राइड ज करना कमिनल होना है मंदिर जाना कूल नहीं है यह संस आ Lexo आपने भारतियों में और है क्वेरे क्या है आपकी आपकी सोच थी कि मुझे इसा करना है मेरा मेरा जिवनि स्के लिए है सबाल सोच का नहीं है मैं चाहता हूँ कि जो भी भारत को प्यार करता उसकी चम्री का रंग कोई भी हो जो भी भारत को प्यार करता है वो भारत पर गर्व करें और आन बान शाथ के साथ गर्व करें और समझ करके करें आग बंद करके करें मेरी अपेशा नहीं है और मैं हिंदूओं तक सिमित रह करके इतने बड़े महान देश को अन्या करना नहीं चाहता हूँ वो तो पाप होगा अगर मैं जिरब हिंदूओं में ये भाव भरू तो मैं पाप कर रहा हूँ मुझे तो भारत को प्यार करने वाला दुनिया के किसी भी भूबांग में प्यार करता है और मेरे भारत के लिए गवरव गान करें तो मैं पर इस दुनिया में आपके देखा होगा मात्मा गांदी के 150 साल हुए है पचास साल भी हुए थे, सौ साल भी हुए थे, दुनिया को पता तक नहीं चला, मैंने मात्मा गांदीजी का सबसे प्रिय भजन, बश्न भजन, मैंने तए किया, कि दुनिया के एक सो पचास देशों में, वहां के टॉपों स्कलाकारों से, यह होना चाहिए, और किया, दुनि जाके, एक सो पचास देशों के टॉपों स्कलाकारों ने, एक गुजराती भजन, मात्मा गांदी का पूरिय भजन, सारी दुनिया ने गाया, मैं मेरे देश के गवरों के लिए, दुनिया को जोड़ना चाहता हूँ, मेरे लिए, उसमें कहां किसके गोद में पैदा हुआ, वो मुद्दा ही नहीं है, किस भूमी में पैदा हुआ, वो मुद्दा नहीं है, पूरी दुनिया मेरे भारत का गवरों करें, ये मकसर लेकर के मैं तो निकला हूँ, मेरा तो कमिटमेंट है ये, जीता भी तो इसी के लिए हूँ, योग दिवस भी, आंतराश्री योगा दि फीचर, फिर मैंने का, वन सन, वन वर्ड, वन ग्रीड, विजली के लिए मैंने का, तो मेरी हर सोच में, मैं ग्लोबरी, मैंने हमारे तिंद्रियान गया, तो पॉइंट का नाम मैंने शीव शक्ति रखा है, अब शीव शक्ति से उसको किसी को तकलिव हो, कि ये हिंदु वाल से क्या हो सकता है जी, और मुझे इसमें कोई शर्म भी नहीं, संकोच भी नहीं है, मुझे गर्व है, तो मैं गर्व से जीता भी हूँ, लेकिन मैं किसी भी जाती, धर्म संपरदाय, रंग, रूप, भूबा, कहीं से हूँ, मेरे देश के गीदगाई दुनिया, इसके लिए सांथा जी, लेकिन हमने वह विश्वा दे, और मैं तो मुझे पत्रकार परिवार में से भी मुझे उनका कोई बच्चा वी देश पढ़ता था, होगा आजकाल तो हमको युनिवर्सिटी में मोदी जी ने भारत को कुल बना दिया, यह बच्चे बड़े युनिवर्सिटी शाथ से गुब रहे हैं जी, ने कूल और स्ट्रॉंग दोनों बना दिया, प्रदान मंतरी एक सवाल है जो कम से कम मुझे ट्रबल करता है, मुझे कहीं ना कहीं ये देख कर तकलीफ होती है, वो है कि जिस तरह का हम एक वाक्या देख रहे हैं, प्रजवल रेवर्ना, मेंबर पार्लिमेंट रहे हैं, उनके पिता जी, उनके फार्म हाउस से एक महिला, एक हेलपर मिली है कल, और जिस तरह के वीडियोज, 2976 वीडियोज की बात की जा रही है, और वो आदमी भाग जाता है देश से, इस पर हम क्या करेंगे, क्या हम लाचार मजबूर है, क्या हम वापस लाएंगे, इस पर न्याय कैसे मिलेगा महिला हूँ, पहली बात है, एक कानून वेवस्ता का मुता है, अगर बंगाल में इस परकार का खटना होती है, तो बंगाल की सरकार जिम्मेवार है, गुजरात में होती है, तो गुजरात की समाच जिम्मार है, आंदर में होती है, त पर इज़ अवर कॉंस्टुटुटुशन इसका मेरा साप मत है कि ऐसे अत्याचारियों को जराबी बख्षा नहीं जाना चाहिए कठोर से कठोर से होनी चाहिए और जो भी कानूनी रास्ते हो उनका भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए लेकिन ये 2900 या 3000 वा 5000 जो भी हो एक दिन की तो होगी नहीं इसका मतलब तपका है जब वो इनके सरकार के भागीदार थे देवगोडाजी की पार्टी और कॉंग्रेस पार्टनर पहते तपका है इसका मतलब उन्होंने सरकार में रहते हुए ये सारा एकठा करके रखा और चुनाओं में भी एक निश्चित समाज के लोगों का मतलब पूरा हो गया वो ब्लॉक वो कलिकाज़ा उसके बाद उसको भार लाना और उसको भी उसको विदेज बाहर बेदने के बाद बार लाना यह बहुत ही संकास्पद है कि कि आप उपने राज्य से जाने दे रहे हो अगर आपके पास जानकारिया तो अपने बहुत रखते एरपोर्ट पर रखते आपने कुछ किया नहीं भारत सरकार को कभी इंफॉर्म नहीं किया आपने इसका मतलब यह उनका राजनीतिक खेल है और उनको मानू मैं कि इतां को नहीं है कि इसके सरकार में जब उनके फागी जा रिएती तब कहीं रहने जमा करक्ड़ कर रखा हुआ है कोई इपसेंट बढ़ता ही होना चाहिए भिदानमंत्री जी एक बड़ा मुद्दा जो इस चुनाव में बेरोजगारी और महंगाई की बात विपक्ष करता है कि महंगाई बहुत बड़ी हुई है और बेरोजगारी पर आपका जो रुख है कि पांच साल पहले आपने कहा था कि उसके रोजगार की डेटा पर जो है उसकी विश्वसनियता पर आपने प्रश्न उठाए थे क्या बेरोजगारी और महंगाई आपकी सरकार के लिए चुनावती है और जो सवाल उठ रहे हैं उस पर आप करिया चाहिए पहली बात है कि आज आउसर ही आउसर है हमने चुनावतियों को चुनावती दे करके आउसर में परिवर्तित किया है लेकिन आवशक नहीं है कि चीजों को हकीकतों के आधार पर देखा जाना चाहिए एक्टूरेट सोर्स से जो डेटा मिलता है उसको आधार बना आप जैसे पीलेफेस का डेटा उसको विश्वश नहीं मानोगे आप पीलेफेस के डेटा को तो विश्वश हो गया बेरोजगारी दर पिछले 6 साल में सबसे निचले स्थर पर है उसी प्रकार से ग्रामिड बेरो से लेकर के 2023 बीच लेबर फोर्स पार्टिसिपरशन रेट पिछले दिनों से सबसे ज्यादा बढ़ा है प्वेंटी सेवंटीन पॉइंट प्रतिशन लेबर फोर्स पार्टिसिपरशन रेट 2023 में लगवग 58 परसंट हुआ है अब इसको क्या कहेंगे बेरोजगारी दर 6 पर सब्सक्राइब 3 परसंट हो गया है इसको क्या कहीं कि नारी शक्ति की फागेदरी लगातार बढ़ती जा रही है दस साल में दस करोड महला है विमेंट सेल्फेल गूप में एक्टिव हुए वो एक्कोनोमिकल एक्टिमिटी के काम करती है और एक करोड लगपती दी और अभ सब्सक्राइब 2 बढ़ाई गई है मुद्रायोजना लाखों लोगों को हमने बिना गारेंटी लोन दिये और एक एक दो दो लोगों को रोजगार दिया नए स्पेस खुल दिया हमने स्टार्ट अप पहले की जमाने में 200 इंस स्टार्ट अप ते आज करीब की सभाल लाख स् आज द्रॉण जीवन में इतना उप्योगी हो रहा इतना बड़ा मैनिफेक्टरिंग से लेकर के सर्वी सेक्टर तक आज कोई भी टीवी केमेरा वाला शादी वाला केमेरा वाला भी ड्रॉन वाले अलग अपरेटर रखता है जी ड्रोन दीडी का मेरा कारिकम पुरे देश म बात हो रक्षा चेत्र हो इवन ट्रांस्पोर्टेशन का चेत्र हो मेडिसिन में कितना बड़ा कमार हो है फाइव जी कभिस्तार ये टावर बार को लगे होंगे तो रोजगर को दो मिला हुआ AI इंटरनेट अफ तिंग्स कितना बड़ा उसन मिल रहा है याने एक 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 छेत्र कों आगे बढ़ा रहे हैं और इसलिए मैं मानता हूँ कि अब अपना मचाईव ये सिख जी पर काम कर रहे हैं लेकिन अगर किसी को जूठी बोलना है तो इसका कोई उपाय नहीं है जितने आवसर हमने पैदा की है वो पहले कभी नहीं हुगी है और जितने आवसर के संभावना हम देख रहे हैं वो भी पहले कभी नहीं सोचा गया था मोदी जी वो कुछ पाकिस्तान से वीडियो भी आते हैं वो कह रहे हैं कि मोदी वहाँ भी प्रदान मंत्री बन जाए दिजली तो आएगी और मोदी के राज में कितनी महँगाई है 2014 के पहले कितनी महँगाई थी 2014 और आज तो युद्ध का समय है और अब हैरान हो जाएंगे जी मुझे दुख होता है कहने से लाल किले पर से पंडित नहरू का भाषन है आपको वो और वीडियो दोनों मिलेगा उस बाषन में वो कहते है कि महँगाई इसलिए बड़ी है ताकि नौर्थ कोरिया में लड़ाई चल रही है नौर्थ कोरिया में लड़ाई तब तो इतना ग्लोबलाईजेशन नहीं था और नहरू जी को महँगाई मरती थी अभी तो यूकरेन वगएरे में तो लड़ाई को दुनिया पर सीधा प्रभाव है क्योंकि वहां कोच चीज़ें हो है यहने फूड, फर्टिलाइजर एंड फ्यूल तीनों पर इस लड़ाई का प्रभाव है जी और तीनों महँगाई के मुलबुत चीज़े है तीन प्रधान मंतरी ब्रिटेंग में बदल गए महँगाई कंट्रोल नहीं कर पाने की बज़े से वहां लोग एक टाइम का खाना छोड़ रहे हैं महँगाई की बज़े से मैं तो चाहता हूँ आपके न्यूजवर में एक पूरा आप समय एक इसी पर निकालिये जी और जानका लोगों को बलाए तू तू मेमा वालों को नहीं मैं पक्का बताता हूँ जी देश को पता चलेगा कि इतना जूट चलाते हैं जी और आप एक न्यूजवर में आपका इसको समर्पीद कीजिया बिल्कुल इस मुद्धे पर गहराई पर जाएंगे लेकिन प्रदान मंत्री जी एक सवाल जो हमेशा पूछना चाह रही थी मैं आपने कहा जून चार के बाद सब कुछ थम जाएगा ये जो इकोसिस्टम का जो चल रहा है और सुनने में ये भी आ रहा है कि पहले सौ दिन का कारिक्रम भी बन चुका है तो कुछ बताई और आप बार बार अपनी रैली में कह देते हैं कुछ बड़े फैसले आने वाले हैं तो जनता एकदम दिल थाम के बैठी है कि क्या फैसले आने वाले थोटा सा ट्रेलर अगरो मैं मैं आपको बताता हूं कि एक तो यह मेरा अने स्वभाव से में बहुत एडवांस प्लानिंग का मेरा नेचर है मैं बहुत इसे गॉड़ गिप्टेट मेरा मेरा सौफेरी ऐसा साथ बना हुआ है तो मैं बहुत एडवांस में सोचता हूं तो मैं और गुज्राथ में मैं एक्स्पेरियंस भी था मैं सरकार के बाद मिजी क्या करना है मैं यहां 14 में भी सोच के आया था 19 में भी मैं सोच करके बैठा था हूं देखिए हमें हमने जो काम किये है आप मेरा पहले कब देखेंगे तो आपको पता चलेगा हमने जो कानून बना था पहले कर दिया आर्टिकल 370 हटाने का काम हमने कर दिया शुरू में कर दिया एनी बड़ी समस्याओं से निपटना उसको पूरा करना है मेरे नेचर में और मैं जे तीसरा टम के लिए मैं बड़े नेड़े चाहता हूं महत्वपुर्ण नेड़े करना चाहता हूं कोई तोड़ फोड़ करने के नेड़े मेरे नहीं होता ही जी सो दिन का मेरा प्लान बिल्कुल रेड़ी है और मैं चार तारीक के बाद एक 20-20 समय खराब करना नहीं चाहता हूं मैं मुझे इतनी अनुकुलता है कि मैं मेरे देश को एक रत्वपन नुक्सान होने देना नहीं चाहता हूं मैं विलम के कान नुक्सान वह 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 पुभी नहीं होने देना चाहता हूं और जहां तक तो पिछले दस साल से आप देख रहे हैं तो सर उस लिस्ट में क्या पूरे देश में यू सी सी लागू करना भी है पहली बात है कि यू सी सी का जो विश्य है भारत के संविधान निर्माताओं ने संविधान में कहा है जी ये लोग इतने सालों से कर नहीं रहे थे क्योंकि वोट बेंक की राजनीती उन पर सावार थी UCC हमारे संखल पत्र का हिस्टा है दूसरा इस देश की सुप्रिम कोड़ने कम से कम दो डो जन बार कहा है कि भारत में UCC करो और ये देश में देखना चाहिए गोवा में अल्रेडी यूसीजी है मेरा देश चल रहा है गोवा में सबसे ज़्यादा माइनोरिटी है फिर भी यूसीजी बहुत बढ़िया तरीके से चाहिए उत्राखने बहुत अच्छे दिशा में कदम उठाए है तो एक के बाद एक प्रयोग है हम थोपने वालों में से नहीं है जी हम इवाल कर रहे हैं वन नेशन वन इलेक्शन वन इलेक्शन अब यह में रिपोर्ट आया है रिपोर्ट पर स्टड़ी करने के लिए मैंने कहा हुआ है परसामंदरी किया आप सिर्फ 24 ट्यारी करके बैटे हैं 29 या मैं पताता हूँ हूँ काम की ने मैं चुनाव के लिए सोग आूं ने में चुनाव का टायम टेम मील करना करके काम करता हूं मेरे सामने साफ है कि यह देश जिफ सौ साल का होगा तब आजादी के सौ साल जब हो जाएं तब देश कहां हो और ये रातुरात नहीं होता है जैसे मैंने एक इस बार बज़ेट में वाक्य बोला है अब जो ट्रेलर और आगे क्या पूछ रही हो ने इसमें मिलेगा आपको मैंने बज़ेट में वाक्य बोला है कि हम देमोग्राफिक को ले करके एक कमिश अब ये क्या है तेकि दुनिया के बहुत से देश परेशान है वहाँ पर एजिंग के करण बहुत बड़ा पॉपुलेशन अब एक डेमोक्राइश भी का एक रूप है मैं नहीं चाहता कि 2047 में मेरे घर देश में जो बुजुर्ग लोग है उनके लिए कोई प्लाणिय नहों कि आज आप जो नौजवान है वो 2047 में बुड़े होंगे तब आप असाहता ना रूप हो इसके लिए प्लाणिय अभी से होना चाहिए मैं इस लिवल के काम कर रहा हूं जी मैंने अल्रेडी बजेट में एक वाके बुला लेकि देश में मीडिया पकड़ने पाएं उस बात मैं राजनीती में कौन आए कौन जाए कोई देश आथा नहीं होना चाहिए जो किसी व्यक्ति के अधर पर चलता हूं जी मैं मोदी के अधर पर देश चले ये मोदी कभी नहीं चाहेगा ऐसा मेरा देश ये मेरा देश तो बहुरतना वसंद्रा है जी यहां तो अनेग रत पैदा होते रहे हैं आगे भी होते रहने वाले हैं और देश आगे चलने ही वाला है लेकिन इस प्रकारते माला जपने से कोई अपना भविशन नहीं बढ़ा सकता हर एक को अपना भविश थोड़े कम करने चाहिए बहुत सही कहा आपने आपके कोई पोलिटिकल परसनल बकिट लिस्ट होती है सबकी कुछ जो हो गया जो सबसे आपके दिल के करीब था कोई एक चीज ऐसे बताईए कि वो हो गया तो मेरी अचीवमेंट मुझे मैसूस होती है मेरा काम का जो स्टाइल है वो एक बड़ा ही इंटिग्रेटेड होता है कॉम्प्रियंसिव होता है टुकड़ो में नहीं होता है लेकिन मैं जब उसको बहार लाता हूँ तो वो प्रोग्रेसिव अन्फुल्मेंट होता है जैसे मैं कहूंगा चलो भाई सब के बैंक अकाउंट खोलो मुझे यहां थे में 2014 में नहीं नहीं आया और जंदन अकाउंट का में नहीं शुरू किया तो हमारे अरून जेटली बड़े परिशार होगे क्योंकि बहे हर तीसरे दिन मॉनिटरिंग करने लगा कि बहे कितनी बैंकों नहीं किया बैंक वाले जोगी जोपड़ में जाते हैं नहीं जाते बैंक वाले रेडी फट्री वालों के पास जाते हैं अरूर जी नहीं का अपने और कर दिया है मुझे यह सो दिन में काम पूरा करना है लेकि तब दुनिया को लग रहा थे तो जंदन एकाउंट खोल रहा है अजब बैंक वाले मेरे जगड़ा कर रहे तक सब स्टेशन देखा परसा तो मिले मैं कुछ नहीं मिलेगा जीरो एमाउंट से एकाउंट खुलेगा तब आश्चे नहीं होता था लोको लिए वही जंदन एकाउंट को रहे तकत बन गया वही जंदन एकाउंट फिर मैं उसको अधार से जोड़ा फिर मैं इसको बिड़ाइब वेल से जोड़ा तिर्श लाग करोड रुपया डारेक्वेश्ट ट्रांसफर हो रहा है पिन मंद्रेगा से जोड़ा याने मैं जब बैंक के खाता दु दुनिया का सब बड़ा फाइनेंसल इंक्लूजन उनकी गाड़ी महीं अटक जाती है मोदी कि दो ही जुडू होती है और बाहर के जितने देश से लोग आए उन्होंने वो डिजिटल तो वह भी देखा तो जब करता हूं लगता ही यह करते हैं लेके समयली से मैं यह करता मैं सिंपल बताता हूं जी कैसे होता है मैं गुजराथ गया मुक्य मंत्री के नाथ हूं और मेरी पहली सच्चिवों के साथ मिटिंग थी तो उस समय हमारे शिक्षा सच्चिव मिश्र मारकर करके थी तो मारकर ने कहा गल चाल एजुकेशन में देश में हम 20 नंबर पर हैं अवे चोग गया है गुजराथ जैसा राज्य गल चाल एजुकेशन में 20 नंबर पर हैं प्राइब मैं रहता था जहां मिनीमुम घल चले जुकेशन है और मैं तीन दिन में पांच गाओं गाओं करता था उन पांच गाओं में घर कर जाना कि मुझे बच्चन दीजिए कि मैं मेरी बेटी को पड़ाओंगा तो मैं बिख्षुक के रूप में काम करता था और मुख्यमेंते के नाते तीन दिन बिख्षा मांगने ना मांगने इम्रा नियम था और बच्चियों को मैं दिवाली के बाद देता था जिस्में कौलिटीव एजुकेशन में याने पहले तो लगा कि यार मुदी गर्मी में ले जा रहा है गुमारा है लेकि बात यहां तक पहुचा दी तो मेरा काम करने का तरीका यह है कि मैं चीज को कहीं शुरू करता हूँ तो पड़ा तो समझ लीजिए कि मैंने बहुत लंबा सोच करके आया हूँ जब मैं योगा की बात कहीं तब लोगों को लगा किया हर दिन मनाने के बात आती वैसे है क्या मेरे यह अजाटा नहीं था दुनिया में एक विमन के सिवा है कोई भी ऐसा डिय नहीं यह जैसे योगा डे है कि विमेने पकड़ गया है ले यूए नियुसको ओनर से ले आ है योगा दुनिया ने खुद ने ओनर सी ले लिए तो आप योगा के साथ मैं आई युद्ध यूद्ध के साथ भारत की परंपराइं ले आया उसके साथ मैंने कोवीड में अल्टनेट मेडिसन ले आया मैंने ब्रिक्स में alternate medicine का subject रखा मैंने G20 में traditional medicine का subject रखा याने आप देखें चीज में छोड़ता नहीं हूँ आपके जो विरोधी वो इसलिए घबराते भी कि अभी यह निकरा है इनोंने आगे क्या सोच रखा होगा और विरोधी यह भी सोचते हैं कि इतना confidence के चार जून को यही रिजल्ट आएगा ज़रूर EVM में कोई चिप डाला मोधी चिप ऐसा है अब कुछ भी कि यह उसका आरत यही निकालते हैं को एतना डरे हुई है निजी कुछ लोग को देने जो दिवार पडिरोड़ा सर्पोट दिखता निस वह भी भूज़ दिखता है को दिवार पdo की वर्यत इद्वार के कलर में थोड़ा बनाने वाले बेचर रात कहतник들 सतने नहीं पाता है वो ऐसे लोग होते हैं उनका क्या करोगी मुझे नहीं कोर्स इंट्रोडिश करने पड़ेंगे लिए ऐसे लोगों के लिए आपका बहुत बहुत कारिक्रम है लेकिन आज आपने बहुत बहुत धन्यवाद पाट्शाला में बहुत सारे अध्याए देश के खोल हो उसने अलग लेवल है मैं मानता हूं यह ठीक है कि नियुजावर में तुटुमेमे वाले लोग भी आते हैं पाट्शाला में अलग से आपने उसको डेवलप किया है लेकिन आपको भी तो वेराइटी लेकि आना पुड़ता है जी होड़ा तो एक गाड़ी चलती नहीं है पिल्कुल लेकिन आपने आपने भावुख होकर भी और देश को आगे ले जाने की लिए जो हमें रास्ते हैं लेकिन आपने हमें इतना समय दिया और इतनी बेबाग तरीके से आपने मुझे जी सवालों से कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है लेकिन मैं देख रहा हूँ आप लोग बहुत प्रेसर में रहते हैं वेडिया में ये की को सिस्टिम ने इतना प्रेसर बना दिया है कि आपको भी उनके दबाओं में उनकी भाशा में सवाल पूछने पड़ते हैं और उसके कर देश के लिए जो जरूरी सवाल होते हैं वो आपके भी छूट जाते हैं ये एको सिस्टिम ने इतना दबाओं पैदा कर दिया है कि आपको भी उसी लाइन पर जीना पड़ता है और आपको भी लगता है यार कहीं आउट्डेटर हो जाएंगे तो मैं तो चिंत ये ये हाल करके रख दिया है आपके पूरे एक छेत्र में और दूसरा देश में पहले पत्रकार इता है ये पत्रकार अख़बार आता था वह बांता है पत्रकार उसके वैल्यू थी आज सोशल मेडिया से सभी पत्रकार उसको वह जानता है कि ये वह वेक्ति लिख रहा है म लेकिन हम कोशेश कर रहे हैं कि वेल्यव सिस्टम रहे क्योंकि 30 साल पक्तरकारता में हर फेस देखा है मंगता था अब रहे हैं आप दबाव में जी रहे है रहा हूं बैधान में पड़्पा कोई ती डोस नहीं है आपको भी हाने से रहता होगा स John कि आर मोथी को दस दो सवाल तो टो टेड़े पुछने ही पुछने वना, यह मत क्यों कि क्यों कि आपको चिन्ता हैं कि बाद मेधिर यह अलोचना नग 통 करिному मालूं है उनको इसके content पर इंटेस्ट तुनको इसी मे einzige इंट्रेस हैं कि मोदी को आपने फसाया के नहीं फसाया इसी में इंट्रेस अगर फसाया तो इंट्रिव अच्छा नहीं फसाया तो फ्रेंडी मैग थी लेकिन वो गीता का ग्यान है ना करण किये जब फलकी इच्छा मत करें इंसान्तिक बहुत भाध धन्यवाद आपने समय दिया और सवालों पामनाएं भी जो एलक्षा नहीं चार जुन के बाद मिलेंगे बिलकुल इंतजार रहेगा दो हजार साथ में भी आपने चुनाब के बाद मुझे दिया ता तो इंतजार बिलकुल थैंक यू थैंक यू कर फौल मैं मुझे दूट radiop discriminantव कर दो का जब जाहेगा है untuk भी करे बिलक। थारा जूतार जूएकर दासरों धो। थैंक यूतर ‫सक्षा जूतिक शजारा जा कि पिर देके था बाद है यूू हैू झाल झाल